सपने उनके पूरे होते हैं जो सपने देखते हैं, लेकिन कुछ लोग सिर्फ़ सपने देखने तक सीमित रह जाते हैं। सपने सिर्फ़ देखने से पूरे नहीं होते, उन्हें पूरा करने के लिए दिन रात एक करना पड़ता है। अपनी कमज़ोरी को अपनी ताकत बनाकर खुद के हुनर को तराशना पड़ता है। कुछ लोग अपने सपने न पूरे होने के बहुत सारे कारण बताते हैं, लेकिन जो बढ़ जाते हैं मंजिल की ओर जुनून के साथ, अक्सर उन्हीं को मिलता है वह मकाम जिसकी दुनिया चाहवान होती है। इस दुनिया में कई ऐसे लोग जन्म लेते हैं जो किसी भी मजबूरी को अपनी सफलता की राह में रुकावट नहीं बनने देते। ऐसे लोग इतिहास पढ़ते नहीं, इतिहास बनाते हैं। ऐसे ही एक सर्वश्रेष्ठ शूटर हुए थे, जिनका नाम था Károly Takács. Károly Takács ने 1948 और उन्नीस सौ बावन के समर Olympics में gold medal जीतकर इतिहास रच दिया था। लेकिन दुनिया उन्हें इस वजह से नहीं जानती, बल्कि इसलिए जानती है कि उन्होंने अपना दायां हाथ खोने के बावजूद यह मुकाम पाया। Károly Takács का जन्म 21 जनवरी 1910 में हंगरी की राजधानी बुडापेस्ट में हुआ था। वे हंगरी की सेना में थे। उन्हें पिस्टल शूटिंग के खेल में महारत हासिल थी। 26 साल की उम्र में उनका नाम दुनिया के सर्वश्रेष्ठ शूटर्स में शामिल हो चुका था। वे लगभग सभी राष्ट्रीय व अंतर्राष्ट्रीय मुकाबलों में जीत हासिल कर चुके थे। अब उनका एकमात्र सपना ओलंपिक में gold medal जीतने का था। 1936 तक वह एक विश्व स्तरीय निशानेबाज थे, लेकिन उन्हें 1936 के ग्रीष्मकालीन ओलंपिक के लिए हंगेरियन शूटिंग टीम में इस आधार पर जगह देने से इनकार कर दिया गया था कि वह एक सार्जेंट थे और केवल कमीशन अधिकारी को प्रतिस्पर्धा करने की अनुमति थी। हालाँकि बर्लिन गेम्स के बाद यह नियम हटा दिया गया था। अब कैरोली 1940 Olympics में जीतने का सपना देखने लगे। कैरोली की काबिलियत और लगातार जीत के सिलसिले को देखते हुए हंगरी के देशवासियों को पूरा विश्वास था कि 1940 में होने वाले टोक्यो Olympics में कैरोली ज़रूर जीतेंगे और देश का नाम रोशन करेंगे। देशवासियों की तरह कैरोली का भी यही सपना था कि 1940 Olympics में वे हंगरी के लिए gold medal जीते। इन्हीं सपनों को आँखों में लिए वो पूरे जुनून के साथ Olympics की तैयारी में जुट गए थे। लेकिन अचानक ही उनके साथ एक बड़ा हादसा हो गया। आर्मी कैंप में प्रैक्टिस करते वक्त उनके दाहिने हाथ में हैंड ग्रेनेड ब्लास्ट हो गया और उनका हाथ शरीर से अलग हो गया। इस घटना को सुनकर पूरे देश में शोक जैसा माहौल था। सभी की उम्मीदों पर जैसे पानी फिर चुका था। लेकिन एक आदमी ने अभी हार नहीं मानी थी, वो थे खुद कैरोली। हादसे के कुछ ही महीने बाद जब वे वापस आए तो उन्होंने ठान लिया कि ओलंपिक तो वे ज़रूर जीतेंगे। तो क्या हुआ कि उनका दायां हाथ आज उनके शरीर का हिस्सा नहीं है, लेकिन बायां हाथ तो है।
इसे वे अपना बेस्ट शूटिंग हैंड बनाएँगे। इसी हाथ से देशवासियों का सपना पूरा होगा और gold medal आएगा। शुरुआत में अभ्यास के समय उन्हें दर्द हुआ करता था। बहुत तकलीफों का सामना करना पड़ा, लेकिन फिर भी कैरोली ने हार नहीं मानी। लगन, कड़ी मेहनत और अभ्यास के दम पर अपने बाएँ हाथ को उन्होंने अपना बेस्ट हैंड बना ही लिया। लगभग एक साल बाद उन्नीस सौ उनतालीस में Olympic से पहले वे राष्ट्रीय चैंपियनशिप में भाग लेने के लिए आए। तब तक किसी को नहीं पता था कि कैरोली अपने बाएँ हाथ से अभ्यास कर रहे थे। अन्य प्रतियोगियों को लगा कि वे उनका मनोबल बढ़ाने आए हैं, लेकिन सबको झटका तब लगा जब कैरोली ने बताया कि वे वहाँ उनका हौसला बढ़ाने नहीं, बल्कि उनसे प्रतियोगिता करने आए हैं। इसके बाद अपने बाएँ हाथ से शूटिंग करते हुए कैरोली ने सभी को मात दी और मुकाबला अपने नाम कर लिया। जीत के साथ ही हंगरी के देशवासियों में खुशी की लहर दौड़ गई और कैरोली हीरो बन गए। अब इंतज़ार था एक साल बाद होने वाले 1940 Olympics का, लेकिन 1940 Olympics विश्व युद्ध की वजह से रद्द कर दिया गया। कैरोली को एक बार फिर निराशा हाथ लगी। सबको लग रहा था कि अब कुछ नहीं हो सकता, लेकिन कैरोली अभी भी उम्मीद लगाए हुए थे। उन्होंने अपने अभ्यास को 1944 Olympics के लिए जारी रखा। 1944 में होने वाले Olympics भी दूसरे विश्व युद्ध के कारण रद्द हो गए। इससे बुरा क्या हो सकता था कि पहले हाथ चला गया और फिर दो मौके भी चले गए। अब कैरोली की उम्र भी उनका साथ छोड़ रही थी, लेकिन इसके बावजूद वे हार मानने के लिए तैयार नहीं थे। लेकिन वो वक्त भी आ गया। आखिरकार 1948 में लंदन Olympics आयोजित हुए। कैरोली ने इन खेलों में वो कर दिखाया जो किसी 38 वर्षीय खिलाड़ी के लिए करना लगभग असंभव था। लेकिन कैरोली के शब्दकोश में असंभव शब्द तो था ही नहीं। उन्होंने इस Olympics में न सिर्फ़ भाग लिया, बल्कि gold medal भी जीता। यह ऐसा पल था जिसने सारे हंगरी देशवासियों को गौरवान्वित कर दिया था। पर सफ़र यहीं रुकने वाला नहीं था। चार साल बाद उन्नीस सौ बावन हेलसिंकी फिनलैंड के Olympics में उन्होंने फिर से gold medal जीता और इतिहास रच दिया। लगातार दो gold medal जीतने वाले वे विश्व के पहले खिलाड़ी बने। दोस्तों, हमें कैरोली की तरह ज़िंदगी में कभी हार नहीं माननी चाहिए। ज़िंदगी में चाहे जैसी परिस्थितियाँ आए, हमें अपने ऊपर विश्वास रखना चाहिए और उस परिस्थिति का बहादुरी से सामना करना चाहिए। ज़िंदगी में हमारी इच्छा शक्ति से बढ़कर कुछ भी नहीं। अगर हमारी इच्छा शक्ति में दृढ़ता है तो हम किसी भी काम को आसानी से कर सकते हैं और ज़िंदगी में असंभव कुछ भी नहीं होता। तो थी यह जानकारी। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।